नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। Bihar panchayat chunav के छठे चरण के नतीजे आज आने जा रहे हैं। आपको बता दें कि सैंतीस जिले के प्रत्याशियों की किस्मत जो है वो दांव पर लगी हुई है। ऐसे में आज नतीजा सामने आने वाला है। बता दें कि छठे चरण की जो मतदान है वो तीन नवंबर को हुई, लेकिन जो इसके रिजल्ट है उसे आने में देरी हुई। अगर हम इसके पीछे के कारण जाने तो आपको बता दें कि bihar में जो है पर्व चल रहा था, यानी कि पहले दिवाली और फिर छठ, इसको लेकर नतीजे आने में देरी हुए हैं और तीन नवंबर को जो मतदान हुआ था उसका जो नतीजा है वो आज यानी कि तेरह नवंबर को आने वाला है। ऐसे में जो प्रत्याशी है वो बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि रिजल्ट क्या आने वाला है। आपको बता दें कि panchayat chunav के सैंतीस जिले हैं जहां पर जो गिनती है वो की जा रही है और रिजल्ट जो है वो आज सामने आ रहा है। बता दें कि Bihar panchayat chunav के छठे चरण की सीटों पर आज नतीजों का दिन है। छठे चरण में तीन नवंबर को सैंतीस जिलों के संतावन प्रखंडों में वोटिंग तीन नवंबर को संपन्न हो चुका है। सुबह आठ बजे से मतगणना शुरू हो गई है। मतगणना केंद्र के बाहर सुबह सात बजे से ही प्रत्याशी और उनके समर्थकों की भीड़ लगी हुई है। केंद्र के बाहर और अंदर सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजाम किए गए हैं। बिना पास के किसी को भी सेंटर के अंदर प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी जा रही है। बता दें कि पूरे चुनाव में पहली बार किसी चरण की वोटिंग के दस दिन बाद नतीजे जारी होंगे। दिवाली और छठ के कारण राज्य निर्वाचन आयोग ने मतगणना तिथि को मतदान के 10 दिन बाद तय किया था। मतगणना आज से शुरू होगी जो रविवार को जारी रहेगी। बता दें कि छठे चरण के पदों की कुल संख्या छब्बीस हजार दो सौ है, जिसमें ग्राम पंचायत के सदस्य के ग्यारह हजार पाँच सौ बिरानवे पद है। मुखिया की बात करें तो मुखिया के आठ सौ अड़तालीस पद है। पंचायत समिति सदस्य के ग्यारह सौ छियालीस, जिला परिषद सदस्य के एक सौ चौंतीस, ग्राम कचहरी पंचायत के ग्यारह हजार पाँच सौ बिरानवे और सरपंच के आठ सौ अड़तालीस पद। इस चरण में चुनाव लड़ने वाले कुल उम्मीदवारों की संख्या चौरानवे हजार एक सौ अठहत्तर है। पुरुष उम्मीदवारों की संख्या तैंतालीस हजार आठ सौ चालीस है, तो महिला उम्मीदवारों की संख्या पाँच हजार तीन सौ अड़तालीस है। पदवार उम्मीदवारों की संख्या की बात करें तो ग्राम पंचायत सदस्य पद पर तिरपन हजार एक सौ बिरानवे उम्मीदवार मैदान में है। इसके अलावा मुखिया पद पर भी छह हजार नौ सौ छिहत्तर उम्मीदवार मैदान में है। बता दें कि छठे चरण की सीटों पर पैंतीस सौ चालीस पदों पर निर्विरोध निर्वाचन हो चुका है। ग्राम पंचायत सदस्य पद पर एक सौ पैंतीस उम्मीदवार, ग्राम कचहरी पद पर चौंतीस सौ ग्राम कचहरी सरपंच पद पर एक और पंचायत समिति सदस्य के एक सीट पर निर्विरोध निर्वाचन हो चुका है। तो बता दें कि 3 नवंबर को छठे चरण का मतदान किया गया था, लेकिन नतीजे आने में 10 दिन की देरी हुई। वजह थी कि जिस तरह से bihar में पर्वों का सिलसिला चल रहा था, इसको लेकर राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से ये फैसला लिया गया, जिसके तहत आज के दिन को निर्धारित किया गया है और नतीजे जो है वो सामने आएंगे। तो सुबह से ही यानी कि आठ बजे से ही जो गिनती है वो शुरू हो चुकी है। आपको बता दें कि तमाम तरह की तैयारी की गई है, जहां पर भी गिनती चल रही है वहां पर चाक चौबंद किए गए हैं ताकि किसी भी तरह की कोई भी गड़बड़ी न हो। ऐसे में छठे चरण के नतीजे जो है वो सामने आएंगे। बता दें कि panchayat chunav के सैंतीस जिले हैं जिसको लेकर जो है गिनती की जा रही है और इंतजार है तो नतीजे का। प्रत्याशियों की किस्मत जो है वो दांव पर लगी है और इंतजार हो रहा है कि रिजल्ट का, कि जब रिजल्ट आती है तो इस panchayat chunav में किसकी सह होती है और किसकी मात होती है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।